दोस्तों क्या आप जानते हैं कि गोड़ों को कप पालतू बनाया गया है नहीं न तो चलिए हम आपको बताते हैं कि गोड़ों को कप पालतू बनाया है गोड़ों को करीब 6000 साल पहले पहली बार पालतू बनाया गया गया इसके बाद गोड़े किसी न किसी परकार से मानव की स मानकर उसके निर्टेशों का पालन करते हैं एक जुंड के गोड़े दूसरे जुंड के जीवन और शांति को भंग नहीं करते हैं किसी समय गोड़ों गदों जैब्रा और खचरों के पुर्वाच एक ही थे किसी तरह के संकट में नर्चारों ओर से मादा को गेर के खड़े हो जाते हैं और दुश्मन का सामना करते हैं क्या आपको पता है कि इत्यास में गोड़ों पर लिखी गई पहली पुस्तक शाली होतर है जिसे शाली होतर रिजी ने महाभारत काल से भी बहुत पहले समय में लिखा था आज से 6 क्रोड साल पहले कि गोड़ों का कद केवल 14 इंच और वदन मातर 5.5 किलो था इसे हियो हिप्स कहा जाता था आज के गोड़ों के एक पंजे के मुकाबले हियो हिप्स के अगले पैरों में चार उंगलिया और पीछे वाले में तीन उंगलिया होती थी आम तोर पर गोड़ों का जीवन काल 25 से 30 वर्षक होता है प्रंतु इंगलेंड में 1960 में चनमा एक गोड़ा 62 साल तक गिंदरा जिसकी मित्यू 27 नवंबर 1822 पूही इस गोड़े को ओल्ड बैली नाम दिया गए गोड़े के 62 साल मनुष्ये के 173 साल के पराबर होता है गोड़े का पहला साल मनुष्ये के 12 साल के पराबर होता है दूसरा साल 7 साल के पराबर होता है तीसरा साल 4 साल के पराबर होता है बाकी के 2.5 साल के बराबर होता है दुनिया में गोडों की लगबख 160 नसले पाई जाती है इन में से अर्भी गोड़ा सबसे उत्तम माना है जाता है गोड़े खड़े होकर और लेट कर दोनों तरह से सो सकते है क्या आपको पता है कि धल पर रहने वाले प्राणियों में गोड़े की आंके सबसे बड़ी होती है गोड़े को गजनी फिल्म के आमिर खान की तरह शार्टरम मेमोरी होती है जिसके कराण में भविश्चे के बारे में ज़्यादा सोच नहीं पाता है चलिए आप बात करते हैं गोड़ों के आँकों के बारे क्योंकि गोड़े के आँके उनके सिर के एक तरफ लगी होती है इसलिए वह एक समय में 360 डिगरी तक देख सकता है मनुश्य के बाल नापोन और गोड़ों के कुर एक ही तरह के प्रोटीन से बने होती है एक अनुमान के अनुसार संसार में लगबख 6 करोड़ गोड़े गोड़ों को अंग्रेजी में इस्टेलियन और गोड़ी को मेर कहा जाता है गोड़ों के दात उनके सिर के दिमाग से ज़्यादा इस्थान का घेराव करता है नर गोडो में मादा गोडो से ज़ादर दान्त होते हैं नर में उसतन 40 और मादा में उसतन 36 दान्त होते हैं गोडे केवल नाक से सांस ले सकते हैं मनुश्यों की तरह मुझे नहीं आस्ट्रेलिया में 1988 से पहले एक भी गोडा नहीं था इसके बाद उपनिवेशी इस देश में गोडा लेकर आये आस्ट्रेलिया में गोडो का कोई भी कंकाल नहीं मिला है तो दोस्तों आपको यह हमारी वीडियो कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताए लाइक करें, सस्क्राइब करें और बने रहें ऐसी इंटरस्टिंग फैक्ट के साथ